Hello everyone, welcome to the quick revision part of wave optics. आज के वीडियो में आप लोगों को एक quick revision each and every topic detail में मिलने वाला है, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये वीडियो ओनली 15 मिनट का होने वाला है, ओनली 15 मिनट का, ठीक है। सो 15 मिनट में आप लोगों को ये जो सिलेबस आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये सिलेबस आप लोगों को फुल्ली कवर्ड करवा के दे दूंगा, ठीक है। So wave optics, let's start. यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम लोग एक मिनट लगा के सिलेबस को ऑब्जर्व करें, वेव फ्रंट है, हाइगेन प्रिंसिपल, उसके बाद proof of reflection refraction using Huygens principle, उसके बाद इंटरफेरेंस। बट एक बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि देखिए, no derivation, only final expression required. Okay, derivation की यहाँ पे कोई जरूरत ही नहीं है। किसके पार्ट में देखिए, in case of interference. Okay, second point is that यहाँ पे क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट बोला है। क्वालिटेटिव ट्रीटमेंट मतलब एक होता है क्वालिटेटिव और एक है क्वांटिटेटिव। क्वालिटेटिव मतलब यहाँ पे कुछ भी पूरा जो डिराइवेशन पार्ट है उसका कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसी को मद्देनजर रखते हुए हम लोग स्टार्ट uh, करते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग स्टार्ट करेंगे वेव फ्रंट। सो हम लोग एक एक करके मार्क करते हुए जाएंगे वेव फ्रंट को, ओके, एंड हाइगेन प्रिंसिपल, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में जाएंगे। सो लेट्स स्टार्ट। सो हम लोग अभी यस स्टार्ट करते हैं। ओके, सो ये आपके स्क्रीन के सामने है wave front. Okay, so what is wave front? So यहाँ पे देख सकते हैं, मैं इसको जूम करके दिखा रहा हूँ। वेव फ्रंट क्या है, <clears throat> यहाँ पे एक डेफिनेशन ठीक तरीके से दिया हुआ है, the locus of all particle of medium, ठीक है, locus of all particles of medium which at any instant vibrating in same phase, याद रखना सेम फेज में, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, wave front, that vibrate in same phase, एक ही मीडियम में, सेम मीडियम में होना चाहिए, ठीक है, सेम मीडियम में होना चाहिए। और एट एनी इंस्टेंट, कोई भी इंस्टेंट पे अगर हम लोग इसको लोकेट करें तो क्या होगा, वो सेम फेज में होना चाहिए, ठीक है, उसको हम लोग बोलते हैं वेव फ्रंट। इसका डेफिनेशन आने का बहुत चांसेस है, जनरली बहुत बार आ, ये क्वेश्चन आ चुके हैं ऑलरेडी, ठीक है। So next types of wave front. Wave front कितने टाइप्स का है देखो, first of all spherical wave front, जो ए नंबर फिगर है वो है स्फेरिकल वेव फ्रंट। इसका जो सोर्स है वो एक पॉइंट सोर्स है, ठीक है, पॉइंट सोर्स याद रखना है, स्फेरिकल का point source. Next B number है वो है सिलिंड्रिकल वेव फ्रंट, यहाँ पे देख सकते हैं Cylindrical wave front, okay, इसका सोर्स क्या है? इसका सोर्स है लीनियर एक सोर्स, लाइन सोर्स हम लोग बोल सकते हैं उसका। यहाँ पे क्या होगा? Cylindrical wave front. Third one is plane wave front. ये जो दिखाई दे रहा है आप लोगों को प्लेन वेव फ्रंट है, देख रहे हैं कि किस तरीके से यहाँ पे प्लेन वेव प्रोपागेट कर रहा है, this way. These are the types of wave front. Next हम लोग जाएंगे कहाँ पे? Huygens principle पे। ओके, सो Huygens principle, यहाँ पे चलते हैं हम लोग Huygens principle की तरफ। Yes, Huygens principle. So very simple way में मैंने यहाँ पे लिख के रखा है, देखिए according to Huygens principle each point, यहाँ से स्टार्ट होते हैं, each point of the wave front is the source of secondary disturbance. याद रखना है क्या है, secondary disturbance, and the wavelets emanating या फिर ओरिजिनेटिंग बोल सकते हैं, इसका जो सिनोनिम uh, हो सकता है originating from these points spread out in all direction with the speed of wave. ठीक है, उसी स्पीड में वो स्प्रेड आउट हो जाएगा। These wavelets emanating from the wave front are usually referred as secondary wavelet. ये वाला जो लाइन है आ, इसको आप लोग काट सकते हैं, काट सकते हैं because ये मैंने समझाने के लिए यहाँ पे रखा है, तो ये लाइन की जरूरत नहीं है। If we draw, if we draw a common tangent to all these spheres, we obtain all these spheres, मतलब कौन सा स्फीयर, इसको हम लोग बोलते हैं वेवलेट्स। ठीक है, we obtain a new position of the wave front at later time. तो ये दोनों यहाँ पे दो पॉइंट मिल जाएंगे आपको, यहाँ से इतना तक this is number one, and यहाँ से इतना तक this is number two. Okay, so इन दोनों पॉइंट को अच्छी तरीके से सीख लेना है बिकॉज इस Huygens wave, I mean principle of Huygens जो स्टेटमेंट है वो बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो इसका जो एक्सप्लेनेशन है क्या है, अगर हम लोग एक सोर्स पकड़ते हैं तो इससे वेव निकलेगा और स्फेरिकल वेव निकल रहा है, तो स्फेरिकल वेव जब सपोज इसको हम लोग इस वेव को पकड़ लेते हैं तो इस वेव को हम लोग क्या बोलेंगे, प्राइमरी वेव फ्रंट। ठीक है, इस प्राइमरी वेव फ्रंट पे अगर हम लोग वेवलेट्स, these are wavelets, ठीक है, वेवलेट्स ड्रॉ करेंगे सेम रेडियस का, और रेडियस कितना है, सी डेल्टा टी। देखो सी डेल्टा टी का अगर हम लोग रेडियस ड्रॉ करते हैं तो अगर यहाँ पे एक सर्कल, दो सर्कल, तीन सर्कल ड्रॉ करते हैं और इन सर्कल को क्या बोलते हैं, वेवलेट्स, तो तीनों का जो कॉमन टेंजेंट है वो कॉमन टेंजेंट क्या देगा, सेकेंडरी वेवलेट्स को यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा सेकेंडरी वेवलेंथ का पोजीशन, ठीक है। तो this is just a geometrical concept. Huygens principle क्या है? जियोमेट्रिकल कॉन्सेप्ट है, ठीक है, याद रखना है। सो, यहाँ पे हो गया Huygens principle. अभी Huygens principle को यूज करके हम लोग प्रूव करेंगे। Okay, let's go to the proof part. Okay, so <clears throat> ये क्या है? reflection, reflection वाला part. Okay, to prove laws of reflection. Okay, देखो, सो यहाँ पे laws of reflection very simple है। ये जो फिगर है आपको ncert बुक में मिल जाएगा। तो सबसे पहले इस फिगर को समझते हैं अच्छी तरीके से। दो मिनट का काम है, वेरी सिंपल है, दो मिनट ध्यान से देखो, समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये जो वेव है, दिस इज फर्स्ट वेव, मतलब जो वेव कौन सा इंसिडेंट हो रहा है, और रिफ्लेक्टेड वेव कौन सा है, मैं ग्रीन कलर दे रहा हूं, this is reflected wave. Okay, और यहां से और एक वेव इस तरीके से जाएगा, दिस इज रिफ्लेक्टेड वेव। तो देखो आ, एक चीज ध्यान से देखो, जो रिफ्लेक्शन हो रहा है एक ही मीडियम में हो रहा है, राइट। तो एक ही मीडियम में जब हो रहा है, ये जो ए बी वेव फ्रंट है, कौन सा ए बी, ठीक है ना, ये वाला वेव फ्रंट, ये तो आ रहा है ना एक साथ। तो ये जो वेव फ्रंट है, ध्यान से देखना है, हाँ, पहले ए पॉइंट पे स्ट्राइक कर रहा है, ध्यान से देखो, जब ए पॉइंट पे था तब ये बी पॉइंट पे है, इस पॉइंट पे, ठीक है। अब देखो जब ये रिफ्लेक्ट हो गया और रिफ्लेक्ट होके जब गया ई पॉइंट तक, तब ये बी पॉइंट से सी पॉइंट तक आया, है कि नहीं, बी पॉइंट से सी पॉइंट तक आया, यानी कि ये जो बी सी है और ये जो ए ई है वो इक्वल है, करेक्ट। ओके, सो अगर ये दोनों इक्वल है, यानी कि ये लाइन और ये लाइन इक्वल है, तो क्या हम लोग इन दोनों ट्रायंगल में कंग्रुएंसी दिखा सकते हैं? सो फ्रॉम ट्रायंगल, देखो दिखाई दे रहा है, yes, from triangle A E C and triangle A B C, इन दोनों ट्रायंगल में देखो A E is equal to B C, क्यों? Due to because of Huygens principle, ठीक है, Huygens principle. Okay, next A C equal to A C, ये क्या है? A C equal to A C, ये कॉमन है, कॉमन। और एक देखो ये जो एंगल है, ये एंगल बन रहा है ना, यानी कि angle A E C is equal to angle C B A which is 90 degree. तो यहाँ पे कॉन्ग्रुएंसी मिल रहा है, therefore triangle A E C congruent to triangle A B C. अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है तो अंदर का जो एंगल है, ये दोनों एंगल Therefore I equal to R. ये दोनों एंगल क्या है, इक्वल है। This is laws of reflection. बस इतना, इतना ही आप लोगों को करना है। यहाँ पे जनरली ये थ्री मार्क्स का आएगा तो कंप्लीट हो जाएगा। चलो next refraction part. Okay, this is refraction. आप लोगों को, अ, अपकमिंग फिजिक्स एग्जाम में रिफ्लेक्शन और refraction में से एक तो मिलने वाला है, ठीक है। तो refraction, this is also taken from, uh, ncert book. So refraction में क्या होता है देखो, सबसे पहले क्या करना है, दो मीडियम है, this is mu one, this is mu two. Okay okay, तो रेयरर से डेंसर जा रहा है डेफिनेटली। तो देखो एक, अ, जब ये ए पॉइंट में था ना, तब ये बी पॉइंट में था, फाइन। और जब ये ए से ई तक गया तब ये बी से सी तक गया, और डिस्टेंस यहाँ पे ज्यादा होगा क्योंकि मीडियम अलग है। तो सपोज यहाँ पे पकड़ लेते हैं लेंथ वी वन टी और यहाँ पे पकड़ लेते हैं वी टू टी, ठीक है। तो देखो, आ, अगर हम लोग यहाँ पे साइन आई लिखते हैं, यानी कि इस एंगल को साइन आई मतलब परपेंडिकुलर, यानी कि B C by A C है कि नहीं, बी सी मतलब V one T by A C, सही है। और साइन आर क्या हो जाएगा, नीचे वाला ट्राइंगल से ये हो जाएगा आर, साइन आर हो जाएगा A E divided by A C, so V two T divided by A C. So अगर हम लोग sine I by sine R करेंगे, साइन आर क्या मिलेगा, V one T divided by V two T, यानी कि V one divided by V two. That means क्या मिला है, V one divided by V two मतलब म्यू वन टू। समझ में आ रहा है? सो यही तो है ना हम लोग का, this is equal to this Snell's law, Snell's law, ठीक है। तो हेंस प्रूव्ड। चलो, so move on to next topic. Okay, ये वाला पार्ट हो गया, Huygens' principle हो गया। अभी चलेंगे रिफ्लेक्शन, refraction अभी मैंने बता दिया, ठीक है। प्रूफ भी हो गया, laws of refraction, refraction using Huygens' principle. Interference पे चलते हैं, ठीक है। Interference, Young's double slit experiment, expression for fringe width, no derivation, याद रखना है डिराइवेशन नहीं है, ओनली फाइनल एक्सप्रेशन। तो यहाँ पे हम लोग कोहेरेंट सोर्स और सस्टेन इंटरफेरेंस ऑफ लाइट को भी पकड़ेंगे, हम लोग खत्म करेंगे, ठीक है। So moving to the next part, यस, देखो यहाँ पे एक छोटा सा पार्ट है, principle of superposition. Principle of superposition यहाँ पे क्या बोलते हैं, यस, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन बोलते हैं कि अगर दो या दो से ज्यादा वेव यहाँ पे आते हैं तो सबका प्लस हो जाएगा, ठीक है, वेक्टर सम हो जाता है, वेक्टर सम, बस इतना ही है। So here we go, phase difference वो सब तो पता ही है। यस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है because resultant amplitude and intensity, इसके ऊपर न्यूमेरिकल्स आएंगे। सपोज यहाँ पे दिया हुआ है, suppose this is y, y one is equal to A one sine omega t और y two equal to A two sine omega t plus phi. अभी इन दोनों को मिला के दोनों का वेक्टर सम करके हम लोग को जो रिजल्ट मिलता है वो है ये, वी ऑल नो दैट, ठीक है, A one square plus A two square plus two A one A two cos phi whole root, ठीक है। अगर ये 90 डिग्री रहता है तो this is equal to, because 90 होने से कॉस 91 हो जाता है, सॉरी 0 हो जाता है, तो ये वाला पार्ट खत्म हो जाएगा। तो इसी को अगर हम लोग in the form of, in terms of intensity लिखेंगे, ठीक है, because amplitude square proportional to I हो जाता है, तो ये फॉर्मूला निकल के आता है, ठीक है। ओके, <clears throat> सो कोहेरेंट सोर्स क्या है, देखो बहुत इंपॉर्टेंट है कोहेरेंट सोर्स, ध्यान से देखते हैं। The source of light which emits continuously light waves of same wavelength, same frequency and in same phase, okay, or constant phase difference is called coherent source. यानी कि दो सोर्स में अगर कांस्टेंट फेज डिफरेंस रहता है, सिंपल वर्ड में उसको बोलते हैं कोहेरेंट सोर्स, ठीक है। interference of light का डेफिनेशन पूछ सकते हैं, जनरली बोर्ड में डेफिनेशन पूछते हैं, ओके। सो मैं यहाँ पे यस हाँ डेफिनेशन पूछते हैं। देखो, when two waves exactly same frequency travels in a medium in the same direction simultaneously, then due to their superposition, किसके लिए, due to superposition at some point uh, intensity is maximum while at some point minimum हो जाता है। This phenomena is known as, simple अपने भाषा में इसको uh, ध्यान से लिखना है, ठीक है। चलो इंटरफेरेंस हो गया, uh, ये सब हो गया। यहाँ पे देखो कंस्ट्रक्टिव एंड डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस, ठीक है, टाइप्स ऑफ इंटरफेरेंस में दो मिल जाएगा और इन दोनों में एक डिफरेंस बनता है। कैसा डिफरेंस देखो, अगर फेज डिफरेंस यहाँ पे जीरो और टू एन पाई मिलता है तो ये कंस्ट्रक्टिव होता है, और डिस्ट्रक्टिव में अगर 180 या फिर, या फिर two n minus one pi और two n plus और ये इन दोनों में से कोई भी एक, तो एक को छोड़ो, इसको ही रखो, ठीक है, इसको छोड़ो, तो ये अगर होता है तो इसको हम लोग बोलेंगे डिस्ट्रक्टिव वेव फ्रंट। फर्स्ट पॉइंट को मैंने छोड़ दिया, यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर मैक्सिमम लाइट होता है तो ये कंस्ट्रक्टिव, मिनिमम लाइट अगर होता है तो इसको हम लोग डिस्ट्रक्टिव बोलते हैं, ठीक है। ओके, पाथ डिफरेंस जो है एन लैम्डा होता है यहाँ पे, ठीक है। पाथ डिफरेंस कितना होता है, एन लैम्डा, ध्यान से देखना एन लैम्डा, और यहाँ पे होता है two N minus one lambda by two. Okay, इसका डिराइवेशन पार्ट में हम लोग नहीं जाएँगे, सिर्फ इस पे जाएँगे। तो रिजल्टेंट, और एक पॉइंट देखो, मिडल वाला स्किप करने से चलेगा। यहाँ पे देखो रिजल्टेंट इंटेंसिटी जो होता है मैक्सिमम होता है, तो मैक्सिमम यानी कि टू आई नॉट हो जाता है, ठीक है, और मिनिमम यानी कि जीरो, सबसे कम मतलब जीरो, ठीक है। तो ये बन गया। ओके, सो <clears throat> यहाँ पे अगर हम लोग आ, इसको थोड़ा मॉडिफाइड फॉर्म में देखेंगे, ये एक मॉडिफाइड फॉर्म है four I naught cos square phi by two, अगर I one equal to I two रहता है तो, ठीक है। ओके, सो ये एक रेशियो का फॉर्म है, ratio of maximum and minimum intensity इस तरीके से आता है, इसको ध्यान से देखना है, ये पूछ सकते हैं एग्जाम में, तो ये इजी है, दोनों का रेशियो निकाल लेना है, ठीक है। Okay, Young's double slit experiment, Young's double slit experiment में क्या होता है, इसके हेल्प से हम लोग ये एक्सप्रेशन निकालते हैं। तो ये एक्सप्रेशन ऑलरेडी मुझे चाहिए, this is for maximum, maximum यानी कि कंस्ट्रक्टिव के समय, और मिनिमा के समय ये मिनिमा के समय, ठीक है। इन दोनों फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। Okay, and yes this are the figure, और नीचे वाला पार्ट आप लोगों का नहीं है, सिर्फ इन दोनों पार्ट को ही यहाँ पे रखना है। यहाँ पे देखो दिस इज, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट और एक क्वेश्चन आ सकते हैं। ये जो फिगर है ये क्या है, ये एक्चुअली <clears throat> जो स्क्रीन पे हम लोग को मिलेगा ब्राइट एंड डार्क फ्रिंज, ठीक है। ये दोनों है slit S one S two, bright and dark fringe का एक पिक्चर है। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रिंज किस तरीके से ब्राइट डार्क ब्राइट डार्क करके बना हुआ है। इन प्रैक्टिकल याद रखना, यहाँ से एमसीक्यू आ सकते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। प्रैक्टिकली जो हम लोग को दिखने को मिलता है इंटरफेरेंस पैटर्न स्क्रीन पे, वो उसका शेप कैसा होता है, ठीक है, ध्यान से देखना, उसका शेप होता है हाइपरबोलिक, ठीक है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है हाइपरबोलिक शेप, एमसीक्यू आने का बहुत चांसेस है इससे, ठीक है। प्रैक्टिकली उसका जो शेप रहता है वो हाइपरबोलिक रहता है। <clears throat> ओके, सो पाथ डिफरेंस हो गया, so this is the thing. तो ये वाला पार्ट हो गया हम लोग का, पाथ डिफरेंस वाला पार्ट। सो हम लोग अभी देखते हैं नेक्स्ट टॉपिक कौन सा है। देखो ये हो गया हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक। सस्टेन इंटरफेरेंस मतलब क्या है, जो आ, बने रहते हैं, यानी कि सस्टेन इंटरफेरेंस के लिए हम लोग को क्या चाहिए, कोहरेंट सोर्स चाहिए, कोहरेंट सोर्स, ठीक है। फर्स्ट पॉइंट हो सकता है कोहरेंट सोर्स, सेकंड पॉइंट हो सकता है सेम वेवलेंथ, यानी कि सेम वेवलेंथ और monochromatic wavelength, okay, monochromatic wavelength. Third point हो सकता है कि <clears throat> सेम फ्रीक्वेंसी एंड एम्पलीट्यूड, ठीक है। Fourth point constant phase difference, phase difference, okay, और नो फेज डिफरेंस, कोई भी फेज डिफरेंस नहीं चलेगा, अगर रहता है पे तो फिर इसको कांस्टेंट फेज डिफरेंस चाहिए, ठीक है। इसको हम लोग बोलते हैं, तब हम लोग को मिलेगा सस्टेन इंटरफेरेंस। सस्टेन मतलब क्या, स्क्रीन पे बने रहेंगे, ठीक है। Next and last point, diffraction due to single slit width of central maximum, okay. <clears throat> Last point पे हम लोग चलते हैं। So here we go, okay. So actually यहाँ पे एक चीज मैंने यहाँ पे मिस कर दिया, वो है कि फ्रिंज विड्थ। यहाँ पे फ्रिंज विड्थ जो बन जाएगा beta is equal to lambda d by small d, okay, ये हो जाएगा क्या, फ्रिंज विड्थ, ओके। <clears throat> ये सब हम लोग का नहीं है टॉपिक में। यहाँ पे diffraction, diffraction एक्चुअली क्या है देखो, diffraction two, two types are of two types, एक है फ्रॉनहोफर और एक है फ्रेनल diffraction. तो हम लोग फ्रॉनहोफर diffraction में इंटरेस्टेड है, जो हम लोग कर रहे हैं वो है फ्रॉनहोफर। फ्रेनल में क्या होता है, ध्यान से देखना है, एक डिफरेंशिएट आ सकते हैं। फ्रेनल में क्या होता है, सोर्स और स्क्रीन क्या होता है, दोनों फाइनाइट डिस्टेंस में रहते हैं और इसमें दोनों इनफाइनाइट डिस्टेंस में रहते हैं, ठीक है। फिगर कुछ इस तरीके से होगा, कॉमन या डिफरेंशिएट है। तो सिंगल स्लिट diffraction से ये जो फिगर है, ये फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, ये फिगर देख लो, ड्रॉ कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, सब कुछ ले लो। और इस तरीके का इंटरफेरेंस जो थीटा वर्सेस इंटेंसिटी है वो हम लोग को देखने को मिलता है, यानी कि सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज रहता है और बाकी धीरे धीरे कम होता जाता है intensity. Whereas in case of, in case of interference, यहाँ पे एक डिफरेंशिएट है, इंटरफेरेंस में क्या होता है, all are of equal width and equal intensity. तो यहाँ पे देख सकते हैं इसका अगर हम लोग इंटेंसिटी अगर हम लोग ड्रॉ करते हैं इस तरीके से होगा, किसका है ये? इंटरफेरेंस का है, ठीक है, Y versus intensity, okay, all are of equal width, याद रखना है इक्वल विड्थ। ओके, सो यहाँ पे चलते हैं। सो diffraction में क्या होता है, आ, हाँ यहाँ पे देखो diffraction में देखो ये वाला पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सेंट्रल विड्थ जो है, सेंट्रल मैक्सिमा जो है वो ट्वाइस द नॉर्मल जो फ्रिंज रहता है उसका डबल रहता है। तो beta naught is equal to twice beta, ठीक है। तो बीटा बन जाएगा क्या, beta is equal to lambda d by small d, यहाँ पे देख सकते हैं। So two lambda d by small d ये रह जाएगा। ओके, सो नेक्स्ट रहता है इंटर, यहाँ पे यस मिनिमा, मिनिमा के समय क्या रहता है कंडीशन, मिनिमा के समय जो फेज डिफरेंस रहता है डेल्टा एन लैम्डा, और इसके समय two n plus one lambda by two, ये किसके समय है, ये इन केस ऑफ मैक्सिमा। याद रखना है इंटरफेरेंस और diffraction दोनों ऑपोजिट है, जस्ट याद रखने के लिए, ठीक है, ऑपोजिट है। और ये वाला क्या है, दिस इज व्हाट कंडीशन, ठीक है। यहाँ पे d lambda is equal to, इसको हम लोग लिख सकते हैं d sine theta is equal to n lambda, ठीक है। यानी कि ये जो डेल्टा है, डेल्टा हो जाएगा sine theta, d sine theta होता है, तो ये इक्वेशन बनेगा actually d sine theta equal to n lambda n. Here d sine theta is equal to this two n plus one lambda by two, ठीक है। ये दोनों कंडीशन याद रखना है, दोनों कंडीशन के हेल्प से आप लोग न्यूमेरिकल कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी देखिए एक डिफरेंस है, कंपैरिजन है। This is result due to superposition of two coherent source, interference बनता है। और ये क्या बनता है, result due to superposition of wavelets for different parts of same wave front, एक ही वेव फ्रंट से डिफरेंट पार्ट्स से, ठीक है। All fringes are of same width, whereas यहाँ पे क्या होता है, all secondary fringes are of same width, but central क्या होता है, डबल द विड्थ, ठीक है। अभी मैंने दिखाया यहाँ पे सेम इंटेंसिटी होता है, वेयरएज इंटेंसिटी डिक्रीजेस। यहाँ पे देखो जस्ट ऑपोजिट, इसका ऑपोजिट ये है ब्राइट के लिए, ध्यान से देखना है, <clears throat> ये ब्राइट के लिए, ये डार्क के लिए, ये डार्क के लिए, ये वाला है इंटरफेरेंस के लिए, ये वाला है diffraction के लिए। दोनों में डिफरेंशिएट कर पा रहे हो अभी, बहुत सिंपल है। यहाँ पे मैक्सिमा के लिए ये हो गया एन लैम्डा, और यहाँ पे मैक्सिमा मिनिमा के लिए हो गया एन लैम्डा, ठीक है। <clears throat> पाथ डिफरेंस हो गया मिनिमा के लिए two n minus one lambda, और यहाँ पे two n plus one lambda by two, ठीक है, सेकेंडरी मैक्सिमा के लिए। तो बहुत इजी वे में मैंने यहाँ पे डिफरेंशिएट करके दिया है। तो इसके साथ जो फुल सिलेबस है वो मैंने कवर करके दिया है, ठीक है। तो आई होप ये वाला जो फुल क्विक रिवीजन पार्ट है आप लोगों को बहुत हेल्प होगा एग्जाम के लिए। सो डू कमेंट अगर आप लोगों को कुछ पार्ट अच्छा लग रहा है या फिर कुछ और चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं। With that, thank you very much, have a nice day.